कॉंग्रेस के लोग जोर जोर से कहते हैं कि 370 वापस लाएंगे लेकिन कॉंग्रेस ने एक बार भी कभी ये नहीं कहा कि पीओ को वापस लाएंगे कॉंग्रेस ने देश का मुकुड तोड़ दिया कॉंग्रेस को पाकिस्तान की सरकार ने बरपूर समर्षन दिया है जो एजेंडा पाकिस्तान को पसंद है वो कट्टर देश भक्ता मेरे हरियाना के लोगों को क्या कभी भी पसंद आ सकता है क्या जो कॉंग्रेस पाकिस्तान को खुश करती है वो हरियाना को कभी भी खुश रख सकती है क्या दुनिया में जो जो भारत को बदनाम करने में जुटे हैं जो हमारे दुश्वनों के एजन्डे को आगे बढ़ाते हैं कॉंगरिस के ये नेता उनको खुले आम गले से लगाते हैं ये अर्बन डक्सली गटजोड भारत को कभी भी मजबूत होते नहीं देख सकता इसलिए ये लोग हमारी सेना पर भी हमला करते हैं आप देखिए हमारी सेना ने दुश्वनों को बार बार पिटा लेकिन कॉंगरिस का साही परिवार दुश्वनों की तारीप करता है साथियों मैं सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट देख रहा था वहां कॉंगरिस को लेकर कुछ लोगों ने कुछ पोस्टर डाले थे इनमें लिखा था कि कॉंगरिस के लोग जोर जोर से कहते हैं कि तीन सो सत्तर वापस लाएंगे लेकिन कॉंगरिस ने एक बार भी कभी ये नहीं कहा कि पियों को वापस लाएंगे पियों के वापस लाना उनके मुँ से नहीं निकलता है कॉंगरिस ने देश का मुकुड तोड़ दिया कश्बीर के भी टुकड़े कर दिये इतना बड़ा हिच्छा गमा दिया ये उस पियों के को वापस लाने की बात नहीं करते लेकिन ये लोग तिन सो सत्तर वापस लाना चाहते ये बाते आज सोचल मिडिया पर कॉंगरिस के लिए लिखी जा रही है सही मैं ये देश का दुर्भा क्या है तीन सो सत्तर की वापस के मुद्धे पर कॉंगरिस को कॉंगरिस को उसकी तारीप कर रहा है कॉंगरिस को पाकिस्तान की सरकार ने भरपूर समर्षन दिया है अब आप ही बताईए जो एजेंडा पाकिस्तान को पसंद है वो कट्टर देश भक्ता मेरे हरियाना के लोगों को क्या कभी भी पसंद आ सकता है क्या कभी भी पसंद आ सकता है क्या जो कॉंगरिस पाकिस्तान को खुश करती है वो हरियाना को कभी भी खुश रख सकती है क्या करता है